तो दोस्तों कैसे रॉप आपको स्वागते हैं मेरे यूटूब चैनल गाइजर मनकुमाई डीपेंड गाइजर आची वाली वीडियो मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपनी टीम अपनी मतलब स्कोर्ड बना रहे हो तो आपको स्नाइपर लेनी चाहिए या फिर आ पारे में बताऊंगा और इन दोन में सब क्या लेना अगर आप एक प्रोपर स्कोर्ड बनाना चाहते हो तो इन दोन में से क्या लेना चाहिए और आपको पास डिवाइस लो लो एंड़ है तो आपको क्या लेना चाहिए अगर आप डियमर यूज़ करते हो तो आपको मतलब सब कुछ बताने आ रहा हूं तो फिर इस वाली वीडियो से बस जुड़े रही है और आपको बहुत मज़ा आने वाला वीडियो देखके और इसमां बहुत कुछ सीखने को मेले गां तो ने दिखते रहें को तो चलो सब्सक्राइब स्वाइब करता है कि आपकी सकॉड जारतर की फाइटों में ज़्यादा जीती है अगर और मिड रेंज में जीतु के लिए आपकी स्कॉड जीता है जादा और अगर आपकी स्कूर्ड लोंग रेंज में ज्यादा अच्छी वाइट ले पाती है तो फिर आपको वैसी बात है अपनी टीम में दो स्नाइपर तो रखने चाहिए और दो असौल्ट तो गई इससे आपकी स्कूर्ड के विनिंग रेट जो बहुत जादा बढ़ जाएंगे इसका और भाई मजा जाएगा वाई सब बिल्कुली लोंग रेंज में तुम्हें कोई नहीं हरा पाएगा अगर तुम अगर तुम्हारे अंदर टैलेंट है वाई लोंग रेंज में पेलने को बन देतो तो चलो गईजर हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पॉइ जब हम स्नाइप करते हैं तो उसमें लैक का जाधा सीन रहता है नहीं बॉल्ट एक्शन में क्योंकि हमें वस एक बुलेट छोड़नी होती है ना उसमें रिकॉइल कंट्रूल करना होता है बाच हैड़ पर एम लेके फटा फट उसमें बुलेट मार नहीं होती बंदे के हैड पर तो उसमें ज्यादा लैक का सीन इतना रहता है नहीं बस लैक में थोड़ा बहुत एम करने में प्रोब्लम होती है अगर आप इस प्रेश करोगे भाई जब कि आपके आपको पता है भाई आपके पास इतना अच्छा डिवाइट है नहीं तो आप उब्वेसी बात है इस का तो गाइज अगर आप स्नाइपर चूस करले तो तो मापकी एक और कंषीजन जो है दूर कर देता हूं कि अगर आपको तो मतलब आप इस नाइपर आपने चूज कर ली ठीक आपको अच्छी काशी स्नाइपर भी चलानी आती पर जैसे आपको हमें पता है के हर गेम में भाई रेली मिलती है स्नाइपर मलब हर बाद नहीं मिलती और बहुत पड़ी रहती है रिंगल के अंदर तो गाइस आप ब्या चला रहे हो लो एंड डिवाइस में अपनी स्कोर्ड के भाई तुम इस स्नाइपर हो तो भाई उवरसी बात है डियमर भी तुम ही चलानी पड़ेगी अगर आप डियमर चला रहे हो तो गैस आपको अराम-अराम से हैड हैड ले लेके बंदे को कील करना पड़ेगा डियमर से ना कि आप भाई मतलब चाइनीज प्रो की वीडियो देख क्या तुम जल्यली टैप करने लगे तो उसमें कुछ वाइदा निया आपकी बस है मोवेस्ट होने वाली है और कुछ वाइदा निया से बढ़िया भाई तुम प्रोपर एंब लोगो दो हैड मारू बंदा खता में तो गाइस वैष्ट कि मैंने आपको बता दिए कि आपको डीमर कैसे यूज करनी ए और अगर सामने आले बंदा मैं आपको आपको ये बताव आपको मतलब किस की उसकर कैसे यूज करनी है इसे कि मैना इसमात तो अगर सामने आले बंदे के पास है वाई 7.62 की गन या फिर उस वो किजी 5.56 की गन से जो है आपके उपर स्प्रे दे रहा तो गाइस आपको एक ऐसे तरीके से उसके निया भाई स्पवल यह एक बुलट हीट करी बंदे करना है वापीस से कवर में अने पोजिशन चेंज और यहां प्लिट आपको एक बूलेट वापीस हैड पर मारके फटा-फिट कवर में आना और दूसरा एंगल से मारना क्योंकि उस बंदी के पास है मैं नहीं पता नहीं क्या पता है न प्रोबलम नहीं कैसे भी यूज करें वह उनकी प्रैक्टिस के उपर है अगर आपको कुछ ऐसी तरीके से यूज करना पड़ेगा सब कुछ आपको थोड़ा सो कॉम्परमाइस करना पड़ेगा यसी कि मैं बता रहूं आपको एक बुलेट मारती आपको मतलब जो है कवर में आना फिर पोजिशन चेंज करके एक और हैड माना ऐसे धीरे धीरे करके आप बंदा खतम कर सकता है तो बस तो गाइस जो अभी जो अभी तक हमने बात करी थी वह थी गाईस लोएंड डिवाइस वालो के लिए मतलब जिनके पास अच्छे डिवाइस आपको गाईब के मैं बात कर लेते हैं उनके लिए जिनके पास है और चाहिए Rend da Juano करना पूछा अगर आपके बास थी वाईस मैं आपको बता दू वह जो यह मैंने आपको पहले बात आया था कि आपको आपकी जीज में ज्यादा जीती है किस तीम जादा फाइड जीती है आपको उसी में मतलब ध्यान देना होगा जैसे कि अब में द्रेंब जीता भाई ओवेसी बात है तो मिस तुम असॉल्टर बंजर स्प्रेखरो भाई फुब करो तो घैसा पर चाहिए कर दोस्तों कैसे प्रोपर स्कोड बनाने के लिए में बहुत इफ्यक्टीव हो सकती है वीडियो तो भाई अपने दोस्तों के पास बहाई शेयर करना भाई चैनल अच्छेल बहुत कर देना एंड यार्स वाली वीडियो भाई पक्का लाइक कर देना वाई बहुत महना से बनाई ये वीडियो मतलब बहुत बोलना पड़ा इसमें तो गैस चलिए मिलते नेक्स वाली वीडियो में तो गैस ठैंक्स और वाचिंग